मरकस रसूल की इंजील, उसका आठवां बाब, पहली आयत से पढ़ेंगे। उन दिनों में जब भीड़ जमा हुई और उनके पास कुछ खाने को न था तो उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ रहे हैं और इनके पास कुछ खाने को नहीं। अगर मैं उनको भूखा घर को रुखसत करूँ तो राह में वो थक कर रह जाएँगे और बाज इनमें से दूर के हैं। उसके शागिर्दों ने उसे जवाब दिया कि इस बयाबान में कहाँ से कोई इतनी रोटियाँ लाए कि उनको सैर करें। उसने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटियाँ हैं? उन्होंने कहा, सात। फिर उसने लोगों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर बैठ जाएँ और उसने वो सात रोटियाँ लीं और शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देता गया कि उनके आगे रखें और उन्होंने लोगों के आगे रख दी और उनके पास थोड़ी सी छोटी मछलियाँ थीं। उसने उन पर बरकत देकर कहा कि ये भी उनके आगे रख दो। बस वो खाकर सैर हुए और बचे हुए टुकड़ों के सात टोकरे उठाए और लोग चार हज़ार के करीब थे। फिर उसने उनको रुखसत किया और वो फिलफौर अपने शागिर्दों के साथ किश्ती में बैठकर दलतुनिया के इलाके में गया। फिर फरीसी निकलकर उससे बहस करने लगे और उसे आजमाने के लिए उससे कोई आसमानी निशान तलब किया। उसने अपनी रूह में आह खींच कर कहा, इस जमाने के लोग क्यों निशान तलब करते हैं? मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस जमाने के लोगों को कोई निशान दिया न जाएगा। और वो उनको छोड़कर फिर किश्ती में बैठा और पार चला गया। और वो रोटी लेना भूल गए थे और किश्ती में उनके पास एक से ज़्यादा रोटी न थी। और उसने उनको ये हुक्म दिया कि खबरदार, फरीसियों के खमीर और हिरोदीस के खमीर से होशियार रहना। वो आपस में चर्चा करने और कहने लगे कि हमारे पास रोटी नहीं, मगर यीशु ने ये मालूम करके उनसे कहा, तुम क्यों चर्चा करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं? क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते? क्या तुम्हारा दिल सख्त हो गया है? आँखें हैं और तुम देखते नहीं, कान हैं और सुनते नहीं, और क्या तुमको याद नहीं? जिस वक्त मैंने वो पाँच रोटियाँ पाँच हज़ार के लिए तोड़ी तो तुमने कितनी टुकड़ों की टोकरियाँ भरी हुई उठाई? उन्होंने उससे कहा, बारह। और जिस वक्त सात रोटियाँ चार हज़ार के लिए तोड़ी तो तुमने कितने टोकरे टुकड़ों से भरे हुए उठाए? उन्होंने उससे कहा, सात। उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक नहीं समझते? फिर वो बैतसैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास लाए और उसकी मिन्नत की कि उसे छुए। वो उस अंधे का हाथ पकड़कर उसे गाँव से बाहर ले गया और उसकी आँखों में थूक कर अपने हाथ उस पर रखे और उससे पूछा, क्या तू कुछ देखता है? उसने नज़र उठाकर कहा, मैं आदमियों को देखता हूँ, क्योंकि वो मुझे चलते हुए ऐसे दिखाई देते हैं जैसे दरख्त। फिर उसने दोबारा उसकी आँखों पर अपने हाथ रखे और उसने गौर से नज़र की और अच्छा हो गया और सब चीज़ें साफ़ साफ़ देखने लगा। फिर उसने उसको उसके घर की तरफ़ रवाना किया और कहा कि इस गाँव के अंदर कदम भी न रखना। फिर यीशु और उसके शागिर्द कैसरिया फिलिप्पी के गाँव में चले गए और राह में उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं? उन्होंने जवाब दिया कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला और बाज एलिया और बाज नबियों में से कोई। उसने उनसे पूछा, लेकिन तुम मुझे क्या कहते हो? पतरस ने जवाब में उससे कहा, तू मसीह है। फिर उसने उनको ताकीद की कि मेरी बाबत किसी से ये न कहना। फिर वो उनको तालीम देने लगा कि ज़रूर है कि इब्ने आदम बहुत दुख उठाए और बुज़ुर्ग और सरदार काहिन और फ़कीह उसे रद्द करें और वो कत्ल किया जाए और तीन दिनों के बाद जी उठे और उसने ये बात साफ़ साफ़ कही। पतरस उससे अलग ले जाकर उसे मलामत करने लगा, मगर उसने मुड़कर अपने शागिर्दों पर निगाह करके पतरस को मलामत की और कहा, अय शैतान, मेरे सामने से दूर हो, क्योंकि तू खुदा की बातों का नहीं, बल्कि आदमियों की बातों का ख्याल रखता है। फिर उसने भीड़ को अपने शागिर्दों समेत पास बुलाकर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाता है वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरी और इंजील की खातिर अपनी जान खोएगा वो उसे बचाएगा। और आदमी अगर सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए तो उसे क्या फ़ायदा होगा? और आदमी अपनी जान के बदले क्या दे?
क्योंकि जो कोई इस जिनाकार और खताकार कौम में मुझसे और मेरी बातों से शर्माएगा, इब्ने आदम भी जब अपने बाप के जलाल में पाक फरिश्तों के साथ आएगा तो उससे शर्माएगा।